हाँ जी ओनलाइन प्लैटफोर्म में आपका स्वागत है उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत बढ़िया होगे तो रोज की तरह आज भी हम कोशन्स को डिसकस करेंगे और अब तक हमने 87 तक कोशन्स को डिसकस कर लिया था और जो आज का शैशन रहेगा इसमें 88 से 100 कोशन्स कि 2023 के रिगाड़िंग अगर पूरा का Пूरा आपको जो कोर्स है रिकोर्डिट फों में भी अवालेबल होगा आपको बस क्या करना है टैस्ट माफिया को जल्दी से क्या करना है डाउनलोड करनार अगर इस बैच के रिगाड़िंग कुछ भी आपको इनकॉर belongs चाहिए तो की तरफ बढ़ते हैं तो जो आज का अपना जो question रहेगा जो फर्स्ट question है synthetic parathroids should not be used हां जी जो ध्यान देने वाड़ी बात है तो synthetic parathroids से question direct पुछा हुआ है for the control of rice insect pest because it increase the populations हां जी तो हम basically अगर बात करें से question की synthetic parathroids से question आया हुआ है तो यही पुछा हुआ है कि हमें इसका use क्यों नहीं करते हैं insect pest में और किसकी population हाई हो जाती है जी तो बात करें synthetic parathroids बनते हैं dried chrysanthemum से chrysanthemum में एक flower है जो attract करते है plant hoppers को हां जी दो synthetic parathroids बनाए गए थे वो basically के लिए बनाए गए थे insecticidal purpose है बट इससे क्या हो रहा था राइस प्लांट होपर भी क्या हो रहे थे attract हो रहे थे जब राइस प्लांट होपर attract होगे तो इनकी क्या हो रही थी population भी बहुँ जादा increase हो रही थी तो हमें कभी भी synthetic parathroids का यूज नहीं करना राइस में हां जी अगर बात करें next question की तो next question है 89 question हां जी highest green folder yielding हां जी बात करें 89 question की highest highest green folder yielding variety of berseem तो यहां पे variety से question आया हो है variety से question आया हो है berseem की तो direct बताना है highest green folder yielding variety बता दीजिए तो basically जो answer रहेगा जो highest green folder yielding variety रहेगी वो रहेगी BL 42 कौनसी variety रहेगी BL 42 हां जी अगर बड़े next question की तरफ 90 question की बात करते हैं हां जी हां जी अगर बात करें 90 question की आप पंजाब फार्मर आप पंजाब फार्मर wants to grow for crops in a year the most suitable crop rotation पंजाब किसान चाहता है कि वो चार फसलें ले एक साल में और कौन सी crop rotation उसके लिए सबसे ज़्यादा suitable रहेगी हां जी तो अगर बात करें crop suitable की तो अगर rice के साथ rice के बाद mustard और फिर wheat फिर अगर moon करेगा तो सबसे best crop rotation suitable रहती है तो option क्या answer सही होगा a answer correct होगा हां जी अगर बात करें 91 question की plow pan is developed हां जी plow pan is developed तो plow pan कैसे develop हो जाता है हां जी तो अगर आप बार-बार plow pan basically आपको wet condition में ज्यादा तर देखने को मिलेगा अगर आप बार-बार हां जी अगर आप बार-बार repeated puddling करोगे अगर आप बार-बार repeated puddling करोगे तो आपको plow pan देखने को मिलेगा तो ये develop भी हो जाता है तो answer क्या रहेगा देखो repeated puddling से plow pan develop हो जाता है जी wet condition में अगर बात करें next question की तो next question है 92 question shootable intercrops for autumum planted sugar cane तो 92 question में यही बताना है shootable intercrop बतानी आपको autumum planted sugar cane में कौन सी रहेगी देखो potato की अगर बात करें तो potato सबसे ज़्यादा shootable रहती है intercroping में अगर आप autumum planted sugar cane में कर रहे हो तो raya का भी आप use कर सकते हो toria का भी करते हैं गोबी सरसो का भी करते हैं और wheat का भी करते हैं तो अगर b option की बात करें तो b option में तो यह crop अगर आप use कर रहे हैं intercroping में सबसे ज़्यादा shootable रहती हैं autumum planted sugar cane में अगर बात करें next question की 93 question the copper deficiency in wheat under rice wheat system हाँ जी अगर आप rice wheat system ले रहे हो ठीक है जी तो wheat में आपके पास copper की deficiency आजाती है जी ठीक है in sandy soil and can be corrected by sandy soil में सेंडी soil में ज्यादा तर copper की deficiency आपको देखने को मिलेगी sandy soil में basic अगर pH 7.5 से ज्यादा चलीगी तो copper deficiency आएगी तो हमें क्या करना है corrected करना है तो corrected आप कैसे कर पाओगे तो आपको क्या करना है foiler spray करनी है foiler application करनी है 0.2% copper sulfate से हाँ जी तो आप spray भी कर सकते हैं 0.2 कंसेंट्रेशन से कोशन आया हुआ था जी अगर बड़े next question की तरफ अगर बड़े next question की तरफ isolation distance पुछा हुआ है isolation distance for producing foundation foundation seeds for Bajra अब हुआ क्या था काफी बच्चों ने इस questions को गल्त कर दिया था देखो पहली बात isolation distance से आपको दोनों याद रखने है foundation को भी आद रखने है certified seed से को भी आपको जो isolation distance रहता है उसको अच्छे से आपको याद करना है बट यहां पर जो ध्यान देने वाली बात थी वो ध्यान देने यहां पर जो कौश्चन आया हुआ था वो आया हुआ था बाजरा hybrid से बाजरा hybrid से question आया हुआ था तो जो बाजरा hybrid का foundation seed का isolation distance रहता है वो रहेगा 1000 meter तो कितना रखते हैं 1000 meter रखते हैं बट अगर hybrid नहीं अगर बाजरा का use करोगे हाँ जी अगर hybrid का नहीं अगर आप बाजरा का use कर रहें तो basically लिए answer का जाएगा 400 meter पे जाएगा हाँ जी अगर बात करें अगर आप तक आपने test mafia को नहीं किया जल्दी जल्दी से कर लीजिए download कर लीजिए इसको क्योंकि ADO जितना भी batch recorded वहीं पे आपको provide होगा और ADO के recording अगर आप कोई भी जानकारी अगर और उसे relate में आपको कोई भी notes चाहिए कुछ भी test series चाहिए तो आप जल्दी जल्दी से message भी drop कर सकते हो पचात्तर नो सो पचात्तर ट्रीपल जीरो पचात्तर पे हाँ जी अगर देखें next question को 95 question है as per seed standards for certified seed हाँ जी अगर बात करें certified seeds per standards के वे से maximum number of weed हाँ जी maximum number of weed बताने हैं हाँ जी maximum numbers of weed seeds in 1 kg seeds of rice हाँ जी तो per seed standards certifieds के seeds की अगर बात करें तो इसके standards से आप 1 kg of rice में कितने weed के seeds ले सकते हो ठीक है जी तो वो कितने लेते हैं 20 seeds तक basically रख सकते हो आप ठीके जी 1 kg of rice बट इससे जादा है तो आपको certification नहीं होगी अगर बात करें next question की तो next question की बात करें 96 question की तो well-roted well-roted farm yard manure contain 40 to 50% moisture हाँ जी one ton of such farm yard supplies nitrogen phosphorus and potassium हाँ जी तो देखो अगर बात करें one ton such farm yard manure है तो आपको nitrogen phosphorus potassium को बताना है और वो कितने equivalent होगे has a chemical से हाँ जी fertilizer से direct बताना है की यूरिया कितना होगा SSP कितना होगा और मूरेट पोटास कितना होगा अगर बात करें तो यूरिया जो होगा 4 kg superphosphate होगा हाँ जी तो कितना होगा 10 kg मूरेट पोटास basically रहेगा वो रहेगा 6 kg तो अंसर रहेगा B हाँ जी अगर बात करें next question की chemical हाँ जी chemical बताना है जो promote करता है seed germination को seed germination में जो chemical promote में help करता है हाँ जी तो वो कौन सा रहेगा potassium nitrate तो वो कौन सा रहता है potassium nitrate रहता है तो अंसर क्या होगा potassium nitrate होगा हाँ जी अगर बात करें groundnut से तो बेसिकली आपको ग्राउन अफिड का बताना है कि किन किन में serious देखने को मिलेगा तो ये काउपी में भी देखने को मिलता है बीज में भी रहेगा पलसी से फ्लावर में भी रहेगा जो option क्या होगा अगर बड़े next question की तरफ 99 question है अगर राइस बासमती खड़ी फसल में आप वीट की शोइंग करना चाहते हो तो सीड रेट बताना है तो सीड रेट रहेगा 55 से 60 kg सीड पर एककड में हम बिसिकली यूज करते हैं अगर बात करें next question की तो अप्री के लिए अप्री के लिए मेलन लूका हम परिस्टोइड का यूज करते हैं तो किस के लिए करेंगे तो रहेगा हो पर हां जी किसके लिए हो फ़ लीफ लीफ उप पर के लिए करते हैं तो sugar के लीफ हो पर के लिए हम छादता तरी यूज करतें परिस्टोइड का हां जी अगर बढ़े हैं हां जी तो देखो अब जो ADO पंजाब 2020 के जितने भी questions थे सारे के सारे discuss हो चुके हैं next जो question होंगे math के होंगे reasoning के होंगे तो अब इलाज sir आपको कल को discuss करवाएंगे सभी questions को अच्छे से तो बने रहना agree दरपन को और जल्दी जल्दी से लाइक कर दो वीडियो को और जल्दी जल्दी से share कर दो thank you